World Trade Organization. जी हां दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं WTO की। इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत बड़ा व्यापार है, ट्रिलियंस का व्यापार है और ये आज से नहीं चलते आ रहा, ये बहुत पुराना, यानी आपने अभी तक जितनी किस्से कहानियां सुनी होगी उसमें भी आपने सुना होगा कि बहुत सारी कहानियों में एक व्यापारी था जो विदेश व्यापार करता था, पानी के रास्ते का व्यापार करता था, यानी उसका मतलब हो गया कि वो इंटरनेशनल ट्रेड किया करता था। अब जो भी ट्रेड होती है, जो भी कॉमर्शियल्स होते हैं, उनके कुछ नियम होते हैं, कानून होते हैं, लॉज हैं, कंप्लायंसेज हैं। दोस्तों इंटरनेशनल के अंदर जब आप इंडिया में रह रहे हो तो इंडिया के जो कानून है, जो लॉज हैं, वो आप पे एप्लीकेबल हैं। लेकिन जब आप इंटरनेशनल में जा रहे हो तो उस समय ऐसे कौन से लॉज हैं जो आप पे एप्लीकेबल होते हैं। एक चीज जो हम लोग हमेशा से आप लोगों को समझाते आए हैं कि जब आप इंडिया से एक्सपोर्ट कर रहे हो और आप किसी भी स्टेट से हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हो, वो मैटर नहीं करता है। यहां पे सिर्फ एक ही चीज मैटर करती है, वो है यू आर एन इंडियन, और एज एन इंडियन आप एक्सपोर्ट कर रहे हो। तो इसी तरीके से इतने बड़े ट्रिलियन व्यापार को कौन मॉनिटर कर रहा है और किस तरीके से इसकी फंक्शनलिटी होती है, इसी के बारे में आज स्टेप टू स्टेप हम देखेंगे। दोस्तों WTO आप बोल सकते हो एक पूरक है गैट फॉर्म का। गैट यानी general agreement of tariff and trade. ये एक ग्रुप बनाया गया था, ये एक फॉर्म बनाई गई थी एक तरीके से इंटरनेशनल बिजनेस को मॉनिटरिंग के लिए, इंटरनेशनल बिजनेस में जो डिस्प्यूट्स होते हैं उनको कम करने के लिए और इंटरनेशनल बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए, जिसमें जो टैरिफ एंड ट्रेड का जो काम था वो गेट किया करता था। लेकिन जैसे जैसे इंटरनेशनल व्यापार बढ़ते गया, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ते गया, वैसे वैसे डिस्प्यूट ज्यादा आते गए और कहीं पे ये चीजें बहुत ज्यादा जम्बलिंग और एक तरीके से आप बोल सकते हो कि दो देश जो हैं जो व्यापार कर रहे हैं तो किसकी कितनी समुद्री सीमा है, कौन सी समुद्री सीमा के अंदर अगर कोई जहाज जा रहा है उसका कितना टैरिफ होगा, कौन किस आ, मतलब किस तरीके से एग्रीमेंट बाउंड कर रहे हैं बाकी कंट्रीज को, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स क्या है, प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट्स क्या है, मोस्ट फेवर्ड नेशन एग्रीमेंट क्या है, ये सब चीजें जो हैं वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के डेवलप होने के बाद में आई हैं। वर्ल्ड WTO एस्टेब्लिश हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ को, और इसका जो पूरा एक आप बोल सकते हो कि वर्ल्ड के पूरे जो कंट्रीज थे उनके बीच में इसका एक राउंड रखा गया था और जिसमें एक म्यूचुअल बेनिफिट के लिए कुछ चीजें डिस्कस की गई थी और एक पिटीशन या फिर एक एग्रीमेंट जो बनाया गया था और उस एग्रीमेंट पे उसी टाइम पे 159 कंट्रीज ने नियर अबाउट आप मान सकते हो कि 160 कंट्रीज ने उसी टाइम पे साइन किया था WTO के साथ में। यानी अब WTO जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो गैट के बाद में बना है, या आप बोल सकते हो गैट का एक रिवाइज्ड वर्जन था जो पुरानी चीजों के साथ साथ में कुछ नए फोकस वर्ड्स, कुछ नए बाइंडिंग रूल्स, कुछ कॉम्पिटिटिव रूल्स, ये सब चीजें लेके आया था। अभी रिसेंटली आप लोगों ने इंडिया में भी देखा होगा कि MEIS का बेनिफिट जो है वो बंद कर दिया गया है और उसकी जगह पे निर्विक स्कीम जो है और फिलहाल जो चालू है रोड टैप करके ये स्कीम शुरू है। MEIS का बेनिफिट जो है वो WTO ने ही बंद करवाया है, क्योंकि और कुछ कंट्रीज हैं जिन्होंने WTO के अंदर एक कंप्लेंट की थी कि भारत अपने एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए अपने एक्सपोर्टरों को MEIS के थ्रू, इस स्कीम के थ्रू बेनिफिट दे रहा है और जिसकी वजह से मार्केट के अंदर जो प्रोडक्ट की प्राइस है वो कॉम्पिटिटिव होती जा रही है और उसकी वजह से बाकी कंट्री के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर सेलिंग में काफी इफेक्ट गिर रहा है। तो यहां पे ये चीज आपको समझनी होगी कि इंटरनेशनल डिस्प्यूट के अंदर जैसा हम युद्ध करते हैं उस तरीके से नहीं होता है। इंटरनेशनल डिस्प्यूट के अंदर पहले कंट्री टू कंट्री एक आप बोल सकते हो कि एक स्टेटमेंट रिलीज होता है कि भाई ये चीजें मत कीजिए, बट अगर दोनों कॉन्फ्लिक्ट में है तो वो जो जिसे लगता है वो कंट्री WTO के अंदर अपनी कंप्लेंट करती है कि भाई ये कंट्री जो है ये इस तरीके से कर रही है और इस कंट्री के इस प्लान की वजह से या इस वर्क की वजह से हमारे देश की जो इकोनॉमी है, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है, उसके ऊपर प्रभाव गिर रहा है। तो यही चीज WTO जो है वो सबसे ज्यादा मॉनिटर करता है, सबसे ज्यादा वर्कआउट करता है इन चीजों के ऊपर कि किसी भी तरीके से जो इंटरनेशनल बिजनेस का जो क्लेश है वो ना हो और जितने भी देश हैं वो अपने हिसाब से इसमें वर्किंग करते रहें। WTO के अंदर हर कंट्री को एज एन स्टेट माना जाता है कि उसे एक स्टेट बोला जाता है, जो एक मेंबरशिप जो उन लोगों ने प्रोवाइड की है वही यहाँ पे सारी चीजें इसके अंदर चलती रहती है। आप लोगों ने इनकोटर्म्स का नाम सुना होगा, इंटरनेशनल कॉमर्शियल ट्रेड टर्म्स जो होती है दोस्तों। इनकोटर्म्स क्या है?
इनको टर्म्स का मतलब ही यही है कि किस तरीके से उन्होंने बाइंडिंग रूल्स बनाए हैं पूरे वर्ल्ड के लिए, एक लाइबिलिटी, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा क्लेश होता था। पहले आपने माल भेज दिया, बायर कह रहा है नहीं ये आपकी लाइबिलिटी थी, सेलर कह रहा है आपकी लाइबिलिटी थी, और ये डिस्प्यूट जो होते थे ट्रांजैक्शन के अंदर, ये धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये कंट्री बेसिस डिस्प्यूट बन जाते थे। तो इसकी वजह से डब्ल्यूटीओ ने ही इनको टर्म्स जो है वो स्पेसिफाइड करके और उन्हें पॉलिसिंग करके वापस वो मार्केट में लेके आए कि इनको टर्म्स के अंदर एक सेलर और बायर दोनों की कहां तक की क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये डब्ल्यूटीओ ने तय कर दी, और इससे इंटरनेशनल डिस्प्यूट जो है वो बहुत कम हुए। आर्बिट्रेशन यानी मीडिएटर वाला जो पोर्शन होता है, डब्ल्यूटीओ को आप लोग एक आर्बिट्रेटर भी मान सकते हो, क्योंकि डब्ल्यूटीओ का मेन काम जो है वो आर्बिट्रेशन का ही है कि जहां पे इंटरनेशनल कोई डिस्प्यूट होता है किसी कंट्री के अंदर, वहां पे डब्ल्यूटीओ उसके ऊपर फोकस करता है और उन डिस्प्यूट को उनके लिए बैठक होती है, दोनों कंट्रीज को एक आर्बिट्रेटर वाला रोल करता है डब्ल्यूटीओ। दोनों कंट्रीज के जो पदाधिकारी होते हैं या फॉरेन मिनिस्टर्स मानिए या फॉरेन के जो उनके आप बोल सकते हो एम्बेसडर वगैरह होते हैं, उनके साथ में डिस्कस किया जाता है कि ये जो डिस्प्यूट है उसे किस तरीके से कम किया जाए। अब आप ऑन स्क्रीन भी देख रहे होंगे यहाँ पे कि गैट जो था, गैट पूरे तरीके से कंपाइल नहीं कर पा रहा था पूरे वर्ल्ड को, और इसकी वजह से डिस्प्यूट्स बढ़ते जा रहे थे, और इसी वजह से गैट को प्रोजेक्ट कर दिया गया डब्ल्यूटीओ के अंदर, जिसमें उसके जो बायलॉज थे उनको डायरेक्टली 159 कंट्रीज ने एक्सेप्ट किया, और उसके बाद में वो डब्ल्यूटीओ के जो वर्ल्ड ट्रेड के जो जितने भी बायलॉज हैं उनको फॉलो करते हुए आगे चीजें बढ़ती गई। दोस्तों डब्ल्यूटीओ का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इंटरनेशनल ट्रेड में, कॉम्पिटिटिव प्राइस के अंदर, खास करके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो हैं उन चीजों के अंदर, क्योंकि अगर डब्ल्यूटीओ ना हो तो हर कंट्री जिनके पास में कोई प्रोडक्ट अगर ज्यादा हो तो वो लोवेस्ट प्राइस पे गवर्नमेंट के थ्रू जाके भी पूरे मार्केट को फ्लैक्चुएट कर सकती है। इसलिए इसके लिए भी जैसे इंडिया में एमआरटीपी एक्ट है, मिनिमम रीसेल प्राइस का जो एक्ट है, उसी तरीके से डब्ल्यूटीओ ने भी कुछ और लॉज बायलॉज क्रिएट किए जिनके थ्रू आप इंटरनेशनल मार्केट को ज्यादा फ्लैक्चुएट नहीं कर सकते हो। आप जो भी कंट्री व्यापार कर रही है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कर रही है, उसे कहीं ना कहीं पे ये जो कॉम्पिटिटिव प्राइस वाला सीन है या फिर जो प्राइसिंग फैक्टर्स हैं उनका भी ध्यान रखना पड़ता है, जिसका बेस्ट एग्जांपल मैंने अभी आपको एमईआईएस क्लोज होने का दिया है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे मेडिकल के प्रोडक्ट्स हैं, उनका क्या इफेक्ट है, अगर कोई कंट्री किसी और कंट्री के अंदर, दूसरी कंट्री के अंदर एक्सपोर्ट कर रही है जबकि वो प्रोडक्ट वहां पे बैन है। जैसे बहुत सारे आप लोगों ने देखा होगा ऐसे मेडिकल के प्रोडक्ट्स थे जो यूएसए वगैरह में उन कंपनीज के बैन हो चुके थे और वो बाकी एशियन कंट्रीज में उनको सेल आउट कर रहे थे, और जब यहाँ से एशियन कंट्रीज से उन प्रोडक्ट्स के खिलाफ रिपोर्टिंग हुई, सारी चीजें हुई, तो वो प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर भी और एशियन कंट्रीज में भी बैन कर दिए गए, क्योंकि उनका जो डायरेक्ट इफेक्ट था वो ह्यूमन और ह्यूमन बॉडीज के ऊपर हो रहा था। तो इस तरीके से डब्ल्यूटीओ का जो मेन रोल है वो आप एक तरीके से एक इंटरनेशनल आर्बिट्रेटर का मान सकते हो कि जहां पे ऐसा होता है कि दो कंट्रीज के बीच में अगर कॉमर्शियल डिस्प्यूट होते हैं, इंटरनेशनल बिजनेस के डिस्प्यूट्स होते हैं, तो वहां पे डब्ल्यूटीओ का एक आर्बिट्रेशन वाला रोल जो है वो निकल के आता है उस डिस्प्यूट को कम करने के लिए। As an part of liquidator भी डब्ल्यूटीओ आता है कि अगर कहीं पे इस तरीके का डिस्प्यूट हो और उसे रिजॉल्व किया जा सके तो डब्ल्यूटीओ की खुद की कोर कमेटी होती है, बोर्ड होता है, उनके अंदर पूरे उनके जो बोर्ड के मेंबर्स होते हैं वो अलग-अलग कंट्रीज जो हैं उनके जो पदाधिकारी होते हैं वो इनके मेंबर्स होते हैं, और वो लोग ये डिसीजन लेते हैं एकदम ट्रांसपेरेंट मैनर के अंदर कि इस डिस्प्यूट का क्या रिजोल्यूशन होना चाहिए। दोस्तों डब्ल्यूटीओ अपने आप में आज के टाइम पे एक बहुत बड़ी संस्था है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इसके जो एम्प्लॉयज हैं वो नॉट मोर देन 600 हैं, जबकि अगर आप वर्ल्ड बैंक का देखेंगे तो वहां पे मोर देन 10,000 के नियर अबाउट एम्प्लॉयज हैं, जबकि डब्ल्यूटीओ ऑर्गेनाइजेशन में 600 से ज्यादा एम्प्लॉयज नहीं है, क्योंकि इन लोगों का, जबकि ये पूरे वर्ल्ड को मैनेज करते हैं, पूरे इंटरनेशनल व्यापार को मैनेज करते हैं, लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि इनका जो मेन वर्किंग है वो है इंटरनेशनल व्यापार को शांति से एक ट्रेड एग्रीमेंट के थ्रू, एक टैरिफ वाला जो सीन होता है कि इस प्रोडक्ट को अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और कोई कंट्री वहां पे इंपोर्ट कर रही है तो उसके बीच में क्या टैरिफ होना चाहिए, कस्टम ड्यूटी, ये सब चीजें एक कंट्री की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन डब्ल्यूटीओ जो है उन्होंने जैसे प्रिफरेंशियल एग्रीमेंट हो गया, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो गया, साफ्टा, नाफ्टा, ये सब चीजें जो हैं वो डब्ल्यूटीओ के ऑब्जर्वेशन के अंडर आती है, मॉनिटरिंग के अंदर आती है, और उसी से पूरा इंटरनेशनल व्यापार जो है वो कंडक्ट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ में जो आपके इंटरनेशनल व्यापार के नॉलेज को बढ़ा सकता है। जय हिंद, जय भारत।